Hey guys welcome to my new YouTube video. आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने GoDaddy domain को कनेक्ट कर सकते हैं aws के साथ। उससे पहले आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब हम बात करते हैं कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो आपको अपना aws लॉगिन कंसोल में चले जाना है और EC2 में जाने के बाद इंस्टेंस को सिलेक्ट करके अपनी आईपी को कॉपी कर लेना है। और जैसे कि मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया, मैं आपको दिखाता हूँ ये आईपी वर्क कर रही है, यहाँ पर रिफ्लेक्ट भी कर रहा है उस पर बंद तो अपाचे पे जो लोड हो रहा है तो उसका मतलब मेरा आईपी वर्क कर रही है और पेज भी मेरा लोड हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से Godaddy को लॉगिन करेंगे। साइन इन करने के बाद आपको अपना प्रोडक्ट पेज में जाना है। तो मैं यहाँ से Godaddy को साइन इन कर रहा हूँ, आप लोग भी कर लें। और साइन इन करने के बाद आपको यहाँ से जाना है मैनेज डोमेन्स के अंदर। मैनेज डोमेन्स के अंदर जाने के बाद आपको सिलेक्ट करना है अपना प्रोडक्ट, जो भी आपका प्रोडक्ट है, जिस प्रोडक्ट के साथ आप कनेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि आपका जो डोमेन है, जो भी आपके डोमेन एक्सटेंशन जिनके साथ आप कनेक्ट करने वाले हैं, उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ माय प्रोडक्ट्स और मैं अपने डोमेन में गया। डोमेन में जाने के बाद आपको DNS में जाना है, मैनेज DNS। मैनेज DNS को ओपन करते ही आपके पास रिकॉर्ड्स आ जाएंगे, जो भी आपके रिकॉर्ड्स इसमें इनबिल्ट हैं। आपको एक नया रिकॉर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, यहाँ पे ए रिकॉर्ड। उससे पहले मैं आपको अपना यहाँ पे कोई आपकी आईपी पहले से ही है तो उसको डिलीट कर दो, और डिलीट करने के बाद तभी आपका रिकॉर्ड ऐड होगा, वरना आपका प्रॉब्लम करेगा, फ्लक्चुएट करेगा। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा टाइप ए, होस्ट नेम डालूंगा एट द रेट, पॉइंट में डालेंगे हम आईपी, जो हमने आईपी वहाँ से कॉपी करी थी, और इसको सेव कर देंगे। जैसे आप इसको सेव करेंगे आपकी आईपी रिफ्लेक्ट होगी, बट ये थोड़ा सा टाइम लेगी, वन आवर। आप इसको रिफ़्रेश कर दें। रिफ़्रेश करते ही ये रिफ्लेक्शन स्टार्ट करेगी। उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने वेबसाइट को लोड करने से पहले अपनी एक वेबसाइट को डालेंगे, जिससे कि आपको मैं रिफ्लेक्ट करके दिखा सकूं कि मेरी वेबसाइट वर्क कर रही है प्रॉपरली। तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मुझे एक फाइलजिला के थ्रू एक फ़ाइल को अपलोड करना पड़ेगा अपने। तो मैं यहाँ से एक फ़ाइल को अपलोड कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक जिप फाइल बना के रखी है जिससे कि टाइम बच सके। तो मैं यहाँ पे इसको अपलोड कर दूँगा। अपलोड करने के बाद आपको इसको अनजिप कर लेना। तो अनजिप करने के लिए मैं इसको टर्मिनल के साथ वहाँ पे एक कमांड डालूंगा, अनजिप कमांड, जिससे कि ये अनजिप हो जाएगा फाइल मैनेजर के अंदर। और मैं उसको अनजिप करने के बाद कोड को रन कर पाऊँगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अपलोड हो चुका है। अब हम जाएंगे टर्मिनल के अंदर। टर्मिनल ओपन करने के बाद हम इसको रिकनेक्ट करेंगे और रिकनेक्ट करते जैसे कि आप देख सकते हैं कि टर्मिनल कनेक्ट हो चुका है। और मैं इसको क्लियर कर देता हूँ विंडोज़ को। और इसके अंदर आपको एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है, पहले आपको अपनी डायरेक्टरी को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पहले डायरेक्टरी को सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद अनजिप कमांड दूंगा। तो यहाँ पे लिखता हूँ सी डी, क्योंकि मेरी डायरेक्टरी सिलेक्ट नहीं होगी तो मेरा अनजिप कमांड वर्क नहीं करेगा। तो मेरे को किसको अनजिप करना है वो यहाँ पे देना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे दिया C D slash where slash W W slash H T M L. अब आप देखते हैं मेरी डायरेक्टरी कनेक्ट हो चुकी है। अब मैं दूंगा अनजिप कमांड, अनजिप, और किसको अनजिप करना है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कि मेरी फाइल का नाम है आस्क मी डॉट जिप, तो यहाँ पे हम उसका नाम दे देंगे और एंटर करेंगे तो ये कमांड वर्क कर जाएगा। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि सारी फाइल्स को इसने अनजिप कर दिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अगर मैं इसको लोड करूँगा तो यहाँ पर रिफ़्रेश कर देता हूँ इसको।
रिफ्रेश करने के मेरे सारे फोल्डर और सारी फाइल्स आ चुकी है। और अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको इंस्टॉल करके चेक करना है कि ये मेरी डोमेन पे वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैं एक बार अपने आईपी को ये ओपन करूँगा और उस आईपी पे मैं इसको इंस्टॉल करने की कोशिश करूँगा। तो जैसे कि यहाँ पे मेरा डोमेन है और मैंने डीएनएस में हमने अपनी आईपी को ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी आईपी ऐड हो चुकी है। तो अब मेरे को क्या करना है, इस आईपी पे ही मेरे को रिफ्लेक्ट करना है और मैं इसका टाइम कर देता हूँ वन आवर की जगह हाफ आवर, जिससे क्या हो ये जल्द से जल्दी हो जाए। और क्योंकि यहाँ पे वन आवर से ज़्यादा टाइम कम ले, तो मैं एक बार आईपी को भी यहाँ पे दोबारा से कॉपी कर लेता हूँ। जो मैंने यहाँ पे दी है वही है ये आईपी दोबारा से, और इसको हम सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद अब हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे एक बार आईपी को रिफ्लेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने फ़ाइल अपलोड करी है उसको डिलीट करके तो ये लोड नहीं करेगा क्योंकि वो अभी इंस्टॉल नहीं हुआ है। तो मैं यहाँ पे आईपी देता हूँ, स्लैश इंस्टॉल कर देता हूँ, क्योंकि मुझे इंस्टॉल करना है फ़ाइल को। तो मेरी जब तक फ़ाइल इंस्टॉल नहीं होगी तो वो डोमेन पर रिफ्लेक्ट नहीं करेगी। तो मैं यहाँ पे इसको इंस्टॉल करूँगा एक बार। तो मुझे यहाँ पे देना पड़ेगा डोमेन का जो मतलब आईपी है, आईपी स्लैश इंस्टॉल, क्योंकि मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ कोड को। और इंस्टॉल करते ही यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन की फ़ाइल आ जाएगी और मुझे यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करना पड़ेगा। एग्री करते ही ये लाइसेंसिंग की है और यहाँ पे मैंने नेक्स्ट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉन्फ़िग फाइल को मेरे को एक राइटेबल ऑन करना पड़ेगा क्योंकि ये वर्क नहीं कर रही है, नॉट राइटेबल आ रही है, तो मैं इसको भी अनेबल कर देता हूँ। और इसको अनेबल करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा फिर से फाइलज़िला के अंदर, और फाइलज़िला के अंदर इसको राइटेबल मोड के लिए अनेबल करना पड़ेगा, तभी ये फाइल वर्क करेगी। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ कॉन्फ़िग फाइल पे और यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करेंगे, कॉन्फ़िगर फाइल देख लेते हैं हम कहाँ पे है। इसको सिलेक्ट किया हमने और अब हम इसके अंदर जाएंगे सेटिंग्स के अंदर। तो मैं यहाँ से एडिट पे गया और फाइल परमिशंस के अंदर गया। फाइल परमिशंस के अंदर जाना है आपको, इसको सिलेक्ट करना है पब्लिकली परमिशंस राइटेबल और ओके कर देना है। और उसके बाद जाना है आपको दोबारा से ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे जाके आपको रिफ़्रेश कर लेना है इस कोड को और रिफ़्रेश करते ही यहाँ पे आ जाएगा राइटेबल परमिशन। अब नेक्स्ट करके यहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल्स को फिलअप करना है और ये सब मैंने बताया अब अपनी पुरानी वीडियोस में आप देख सकते हैं कैसे करना है। तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ फ़िलहाल के लिए और नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और यहाँ से आपको क्लिक करना है लेट्स स्टार्ट. आप देख सकते हैं ये आईपी पे रिफ्लेक्ट कर रहा है, लॉगिन भी हो चुका है, मेरी वेबसाइट वर्क कर रही है और ये मुझे रीडायरेक्ट कर रहा है मेरी वेबसाइट के ऊपर। अब मैं होम पेज पे जाता हूँ और लॉगिन करता हूँ। तो ये लॉगिन करने के बाद मेरी वेबसाइट पे रहा, तो उसका मतलब मेरी वेबसाइट और मेरा डोमेन प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। अगर ये नहीं वर्क कर रहा तो मेरे इसका मतलब मेरे डोमेन में प्रॉब्लम है। तो हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरे डोमेन के ऊपर ही लॉगिन हो रहा है, सब कुछ मेरे डोमेन वर्क कर रहा है, इसका मतलब मेरी वेबसाइट प्रॉपरली वर्क कर रही है मेरे डोमेन पे। अगर आप सबको वीडियो पसंद आई तो please like and comment and don't forget to subscribe.